नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता कथा मंथन में आप सबका स्वागत करती हूँ। कथा मंथन में आज ISC पाठ्यक्रम के अंतर्गत आने वाली कविता एक फूल की चाह का अनुवाद और भावार्थ पढ़ने जा रही हूँ। इससे संबंधित अर्थ, भावार्थ और प्रश्न उत्तर आप हमारी वेबसाइट kathamanthan.com से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एक फूल की चाह। तो सबसे पहले हम कवि का परिचय जान लेते हैं। एक फूल की चाह, जिसके कवि हैं सिया राम शरण गुप्त। सिया राम शरण गुप्त राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त के छोटे भाई थे। इनकी रचनाओं में सत्य, अहिंसा, करुणा, विश्व बंधुत्व की छाप स्पष्ट दिखाई पड़ती है। इनकी प्रमुख कृतियां हैं आद्रा, मौर्य, विजय, नकुल, दुर्वादल, पाथ्य इत्यादि। तो चलिए कविता का भावार्थ शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बता दें कि एक फूल की चाह में के द्वारा कवि ने एक गरीब और अछूत पिता और पुत्री के प्रेम तथा बीमार पुत्री का सिर्फ एक देवी के चरणों के फूल का मांगना एवं उसे अपनी रोगशैया बेटी के लिए ना ला पाने की असमर्थता का वर्णन बड़े ही मार्मिक ढंग से किया है। गरीब पिता एक अछूत है और जैसा कि प्राचीन काल से हिंदू धर्म में अनेक कुप्रथाओं का तो प्रचलन रहा ही है और उस समय में हिंदू धर्म में अछूतों की दशा बड़ी ही दयनीय होती थी। उन्हें ना तो समाज में बराबर का दर्जा दिया जाता था और ना ही किसी मंदिर में प्रवेश की आज्ञा। और यदि भूल से कोई अछूत मंदिर में प्रवेश कर ले तो उसको ना केवल दंडित किया जाता था बल्कि बहुत पीटा भी जाता था, ताकि कोई अन्य अछूत ऐसा दुस्साहस ना कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं एक फूल की चाह। बहुत रोकता था सुखिया को नाजा खेलने को बाहर, नहीं खेलना रुकता उसका, नहीं ठहरती वह पल भर। मेरा हृदय कांप उठता था, बाहर गई निहार उसे, यही मानता कि बचा लूं किसी भांति इस बार उसे। भीतर जो डर रहा छिपाए, हाय वही बाहर आया। एक दिवस सुखिया के तन को ताप तप्त मैंने पाया। ज्वर में विहल हो भोली वह, क्या जानूं किस डर से डर, मुझको देवी के प्रसाद का एक फूल ही दो लाकर। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने एक ज्वरग्रस्त बेटी का वर्णन किया है जो अपने पिता से मात्र देवी माँ के चरणों में चढ़ाए गए एक फूल लाने को कहती है।
पुत्री का नाम सुखिया है। सुखिया को उसका पिता बाहर खेलने से मना करते हैं क्योंकि वह पल भर भी घर में नहीं टिकती और उसके पिता हर समय इस भय से ग्रसित रहते हैं कि ज़्यादा बाहर खेलने से ज्वरग्रस्त ना हो जाए, और यह भय उनका एक दिन सत्य भी हो जाता है। जब वह घर में आते हैं तो अपनी बेटी का शरीर बुखार से जलता हुआ पाते हैं। एक अनजान आशंका उन्हें बहुत ही भयभीत कर देती है। न जाने अनजान आशंका से भयभीत पुत्री अपने पिता से कहती है कि मुझे देवी मंदिर के प्रसाद में अर्पित एक फूल ही ला करके दे दो। कर्मशः कंठ क्षीण हो आया, शिथिल हुए अवयव सारे, बैठा था नव नव उपाय का चिंता में मैं मन मारे। जान सका ना प्रभात सजग को हुई अलस कब दोपहरी, स्वर्ण घनों में कब रवि डूबा कब लौटी संध्या गहरी। सभी और दिखलाई दी बस अंधकार की ही छाया, छोटी सी बच्ची को ग्रसने कितना बड़ा तिमिर आया। ऊपर विस्तृत महाआकाश में जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। पंक्तियों द्वारा एक ज्वर पीड़ित बेटी की पिता की मनोव्यथा जो कवि ने प्रकट की है, पल पल की अग्नि आशंका जो है पिता को किस तरह के पीड़ित कर रही है, उसका बहुत ही भावपूर्ण वर्णन किया है। कवि कहते हैं, ज्वर तप्त पुत्री का कंठ क्षीण हो आया है और उसके सभी अंग ज्वर के कारण शिथिल होने लगे। उसका पिता चिंतामग्न बैठा है और तरह तरह के उपायों के बारे में सोच रहा है कि कैसे वह अपनी पुत्री की इच्छा को पूरा करे। और इस तरह बैठे बैठे प्रभात से अलसाई दोपहर हो गई और कब सूर्य अस्त होकर डूब गया, कब संध्या हो गई और सगर अंधकार छा गया, इस बात का एहसास उस पिता को हो ही नहीं पाया। उसे तो चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था जो उसकी पुत्री को निगलने आया था। उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि रात्रि का विस्तृत आकाश तथा उसमें झलमल करते हुए तारे गहन अंधकार में जैसे कि अंगारे जल रहे हों, जिसकी तप्त अग्नि से उसकी आंखें झुलस जाती थी। देख रहा था जैसे सुस्थिर हो नहीं बैठती थी क्षण भर जो हाय, वही चुपचाप पड़ी थी अटल शांति सी धारण कर। सुनना यही चाहता था मैं उसे स्वयं ही उकसाकर, मुझको देवी के प्रसाद का एक फूल दो लाकर। ऊंचे शैल शिखर के ऊपर मंदिर था विस्तीर्ण विशाल, स्वर्ण कलश सरसीज विहंसित थे पाकर समुदित रवि कर जल। दीप धूल से आच्छादित था मंदिर का आंगन सारा, गूंज रही थी भीतर बाहर मुखरित उत्सव की धारा। कवि कहते हैं कि अब पिता अपनी पुत्री की शोचनीय दशा देख करके अत्यंत ही व्यथित है। वह सोच रहा है कि मेरी वाचाल पुत्री, मेरी कन्या जो एक क्षण भी बैठ नहीं सकती थी, हर समय बोलती ही रहती थी, आज वो अत्यधिक ज्वर के कारण अविचल शांति को धारण किए बेसुध पड़ी हुई है। पिता उसकी प्यारी प्यारी बातें सुनने के लिए व्याकुल है। अरे और कुछ नहीं तो एक बार फिर अपने मुख से देवी का फूल लाने को कह दे।
वो विशाल मंदिर जो एक ऊंचे पर्वत की चोटी पर स्थित है, जिसके ऊपर स्थित स्वर्ण कलश तथा सरोवर में उपस्थित कमल सूरज की रोशनी से चमक रहे हैं, जो खिल गए हैं। दीप धूप के धुएं से मंदिर का पूरा प्रांगण ढका हुआ है। उसमें हो रहे मंत्रोच्चारण और शोरगुल से ऐसा लगता है जैसे मंदिर में कोई उत्सव हो रहा है। भक्त वृंद सब मधुर कंठ से गाते थे सा भक्ति, मुदमय पतित तारिणी पाप हारिणी माता तेरी जय जय जय, पतित तारिणी तेरी जय जय जय। मेरे मुख से भी निकला बिना बड़े ही मैं आगे को जाने किस बल से ढकेला। मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को अर्पित करके दिया पुजारी ने प्रसाद जब आगे को अंजलि भर के। भूल गया उसका लेना झट परल लाभ सा पाकर, सोचा बेटी को माँ के ये पुष्प दूं जाकर मैं। कवि कहते हैं कि उस विशाल मंदिर में धूप दीप के धुएं से आच्छादित प्रांगण में भक्तगण मधुर कंठ से प्रसन्न होकर भजन आरती करते हुए माँ की वंदना कर रहे हैं। वही पापियों को तारने वाली, पापों को नष्ट करने वाली देवी माँ, तेरी जय हो। और यह शब्द सुनकर पिता भी उसका अनुसरण करते हुए गाने लगता है कि पीछे से आते हुए धक्के के कारण वह ठीक देवी माँ के सामने पहुंच जाता है, जहां पुजारी उसके हाथों से पुष्प और प्रसाद लेकर देवी माँ को अर्पित कर उसे प्रसाद और पुष्प देते हैं, जिन्हें वह अपनी अंजलि में भरकर पिता सोचता है कि यह प्रसाद किसी तरह से भी वह अपनी बीमार पुत्री को दे दे ताकि उसकी अभिलाषा पूर्ण हो सके। सिंह पौर तक भी आंगन से नहीं पहुंचने में पाया, सहसा यह सुन पड़ा कि कैसे यह अछूत भीतर आया। पकड़ो देखो भाग न जाए, बना धूर्त है कैसा, साफ स्वच्छ परिधान किए है भले मनुष्यों के जैसा। पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कलुषित कर दी है मंदिर की चिरकालिक शुचिता सारी। क्या मेरा कलुष बड़ा है देवी की गरिमा से भी, किस बात में मैं हूं मैं आगे माता की महिमा से भी। माँ के प्रसाद को अपनी अंजुली में भरकर पिता उस दलान के निकट भी नहीं जा पाता कि सहसा चारों तरफ शोर मच जाता है कि यह अछूत मंदिर में कैसे घुस आया, पकड़ो पकड़ो कहीं यह दुष्ट भाग ना जाए। इसने मंदिर में घुसकर बड़ा ही अनर्थ कर दिया। स्वच्छ साफ परिधान पहनकर इसने मंदिर में माता को अपने छुआ प्रसाद चढ़ाकर मंदिर तथा माता की गरिमा पवित्रता को कलुषित कर दिया है। किंतु अछूत पिता यह सोचता है कि मेरा पाप क्या माता की गरिमा से भी बड़ा है जो मेरे छूते ही माँ की पवित्रता समाप्त हो गई। माँ के भक्त हुए तुम कैसे करके यह छोटा विचार खोटा, माँ के सम्मुख ही माँ का तुम गौरव करते हो छोटा। कुछ ना सुना भक्तों ने झट से मुझे घेर कर पकड़ लिया, मार मार कर मुक्के घुसे धम से नीचे गिरा दिया। मेरे हाथों से प्रसाद भी बिखर गया। हा सबका सब हाय अभागी बेटी, तुझ तक कैसे पहुंच सके वह अब। अंतिम बार गोद में बेटी तुझको ले ना सका मैं, हा एक फूल माँ के प्रसाद का तुझको दे ना सका मैं। हा।
कवि कहते हैं, सभी व्यक्ति उस मजबूर पिता को चारों ओर से घेर कर पूछते हैं कि माँ के सम्मुख खड़े होकर तुमने अपना छुआ प्रसाद चढ़ाकर माँ के गौरव को छोटा किया, ऐसी धृष्टता के लिए तो तुम्हें सबक ही सिखाना पड़ेगा। और इस धृष्टता के लिए सब लोग उसे घेर कर बहुत मारते हैं। पिटाई के कारण देवी माँ का प्रसाद पिता के हाथों से गिर जाता है और चारों तरफ बिखर जाता है। पिता को पिटाई का इतना दुख नहीं होता जितना कि यह दुख होता है कि वह अंतिम बार अपनी बेटी की अभिलाषा को पूरा ना कर सका। वह बेटी को गोद में उठाकर उसे यह प्रसाद नहीं दे पाया, किंतु कोई भी मनुष्य उसी करुण पुकार को सुन नहीं पा रहा था। तो यह था पूरी कविता का भावार्थ। अब हम यहाँ पर कुछ प्रश्न उत्तर के बारे में भी जान लेते हैं। यहाँ कवि ने प्रश्न है, यहाँ कवि ने कौन से प्रसाद की बात कही है? पुराने समय में अछूतों के साथ कैसा व्यवहार होता था? प्रस्तुत कविता के द्वारा कवि ने एक गरीब और अछूत पिता और पुत्री के प्रेम तथा बीमार पुत्री का सिर्फ एक देवी के चरणों के फूल का मांगना एवं उसे अपनी रोगशैया बेटी के लिए ना ला पाने की असमर्थता का वर्णन बड़े ही मार्मिक ढंग से किया है। प्रस्तुत कविता में पुत्री का नाम सुखिया है। सुखिया को उसके पिता घर के बाहर खेलने से मना करते हैं क्योंकि वह एक पल भी घर के भीतर नहीं टिकती और सुखिया के पिता हर समय इसी भय से ग्रसित रहते हैं कि ज्यादा भर खेलने से वह ज्वरग्रस्त ना हो जाए। और उनका यह भय एक दिन सत्य भी हो जाता है। एक दिन जब वह घर आते हैं तो अपनी बेटी का शरीर बुखार से जलता हुआ पाते हैं। एक अनजान आशंका से वे बहुत ही भयभीत हो जाते हैं। ना जाने उनकी पुत्री भी किस शंका से डरते हुए अपने पिता से कहती है कि मुझे देवी मंदिर के प्रसाद में अर्पित एक फूल ही ला कर दे दो। प्राचीन काल से ही हिंदू धर्म में अनेक कुप्रथाओं का प्रचलन रहा है। उस समय में हिंदू धर्म में अछूतों की दशा बड़ी ही दयनीय थी। उन्हें ना तो समाज में बराबर का दर्जा दिया जाता था, ना ही मंदिर में प्रवेश की आज्ञा। और यदि कोई अछूत मंदिर में प्रवेश कर ले तो उसे न केवल दंडित किया जाता था बल्कि बहुत पीटा भी जाता था ताकि कोई अन्य अछूत ऐसा दुस्साहस ना कर सके। उसकी समाज में उसकी कहीं सुनवाई भी नहीं होती थी। दूसरा प्रश्न है, एक फूल की चाह में कविता का केंद्रीय भाव लिखो। प्रस्तुत कविता के द्वारा कवि सियाराम शरण गुप्त ने एक गरीब और अछूत पिता की पुत्री के प्रेम तथा बीमार पुत्री का सिर्फ एक देवी माँ के चरणों में का फूल मांगना एवं उसे अपनी रोगशैया बेटी के लिए ना ला पाने की असमर्थता का वर्णन किया है। बेटी ने जो फूल मांगा है, अर्पित जो प्रसाद का फूल मांगा है, वह विशाल मंदिर एक ऊंचे पर्वत की चोटी पर स्थित है। उस विशाल मंदिर के में धूप दीप के धुएं से आच्छादित प्रांगण में भक्तगण मधुर कंठ से प्रसन्न होकर भजन आरती करते हुए मां की वंदना कर रहे हैं।
ठीक उसी समय पिता भी उनका अनुसरण करते हुए गाने लगता है कि पीछे से एक आते हुए धक्के से देवी माँ के सामने पहुंच जाता है, जहां पुजारी उसके हाथों से प्रसाद लेकर के देवी माँ को अर्पित कर देता है और अर्पित करके प्रसाद और पुष्प उसकी अंजलि में देता है, जिसे वह पिता अपने हाथों में लेकर के सोचता है कि यह अपनी पुत्री को देकर उसकी अभिलाषा को पूर्ण करेगा। किंतु माँ का प्रसाद लेकर वह अभी मंदिर के दालान तक भी नहीं पहुंचा पाता है कि सहसा चारों तरफ शोर मच जाता है कि यह अछूत मंदिर में कैसे घुस आया, कहीं दुष्ट भाग ना जाए। स्वच्छ साफ परिधान पहनने के कारण किसी ने इसे पहचाना ही नहीं और इसने अपना छुआ प्रसाद चढ़ाकर मंदिर तथा माता की गरिमा और पवित्रता को कलुषित कर दिया है। किंतु अछूत पिता सोचता है कि मेरा पाप माता की गरिमा से भी बड़ा हो गया, जो मेरे छूते ही माँ की पवित्रता समाप्त हो गई। वो तो सब पापों को हरने वाली है, इसके बावजूद भी मेरा पाप उनसे कैसे बड़ा हो गया? क्या पाप के क्षेत्र में मैं माँ से भी बड़ा हो गया हूँ? किंतु सभी व्यक्ति उस मजबूर पिता को चारों ओर से घेर कर उसको काफी पीटते हैं तथा जिसके कारण उसके हाथ का प्रसाद गिर जाता है। और पिता को इस बात का दुख है कि वह अंतिम बार अपनी बेटी को गोद में उठाकर वह प्रसाद नहीं दे पाया, उसकी अभिलाषा पूर्ण नहीं कर पाया। किंतु कोई भी मनुष्य उसकी करुण पुकार नहीं सुन पाता है। तो यह था भावार्थ एक फूल की चाह में कविता का, जिसके कवि हैं सियारामशरण गुप्त। इससे संबंधित प्रश्न उत्तर भावार्थ आप हमारी वेबसाइट kathamanthan.com से भी प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। धन्यवाद।